आगे बढ़ चलते हैं ठीक है तो यहाँ पर मेरे पास दो थोड़े से direct questions है पहले में क्या लिखा है कि a shell explodes and many pieces fly off in different directions the following is conserved इन में से क्या conserved रहेगा यह हमें बताना है बहीं शेल जो है वो रखा हुआ था कहीं rest पर अब वो explode हो गया कई हिस्से हो गई उसके है ना explode करने पर उसके कई हिस्से हो गई तो एक बात तो clear है explosion का case है momentum तो conserved रहेगा ही रहेगा यानि कि B या फिर D correct है देखें यह और यह अभी हम ignore कर सकते हैं फिर आगे देखो तो B में लिखा है कि सिरफ momentum conserved रहेगा लेकिन D में लिखा है momentum और kinetic energy दोनों conserved रहेंगे अब यह kinetic energy कैसे conserved रहेगी आप खुद देख लो shell पहले तो left में था kinetic energy कितनी थी? 0 लेकिन बाद में fragments कोई इधर गया कोई उधर गया, कोई इधर गया तो kinetic energy बाद में non-zero हो गई तो kinetic energy तो conserved नहीं है लिखा है अपने को Johnny and his sister Jane they race up a hill ठीक है तो अपने को दो बच्चे बता दिये उन्होंने एक है Johnny और दूसरा है Jane तो यह race लगाते है एक पहाड के उपर अब Johnny का जो weight है वो double है Jane से तो Jane का weight अगर W है तो Johnny का weight 2W है double है and takes twice as long as Jane to reach the top अगर Jane जो है पहाड पे चड़ने में time लगाती है T तो Johnny time लगाता है 2T अच्छा अब हमें इनका कितना इन्होंने work किया और कितनी power deliver की उसके बीच में हमें relation निकालना है ठीक है तो work done जो होगा बिटा देखो हाँ Jane ने अपना सिरफ W weight उठाया तो उसे कुछ work करना पड़ा दोनों पहाड पर चड़े दोनों को same height h cover करनी पड़ी पर work done तो क्या होता है force into displacement तो h तो यहाँ पर same आ रहा है दोनों के लिए पर force जो दोनों को लगानी पड़ी वो different है क्योंकि Jane ने अपने weight के बराबर force लगाई और Johnny ने अपने weight के बराबर force लगाई यहने कि work done किस ने ज्यादा किया Johnny ने ठीक है अब power की बात करते है power क्या होती है work upon time अच्छा तो देख लेते है Jane का power कितना आएगा W by T ठीक है same किया तो power delivered is same for both तो अब answer आजाएगा मेरा option B कि Johnny ने ज्यादा काम किया और same amount of power deliver की ठीक है आगे बढ़ चलते है ओके अगले में क्या दे रखा है a ball of mass M moves with constant velocity U and strikes against a ball of same mass kept at rest ठीक है तो U1 मुझे कितना दे रखा है 0 और U2 दे रखा है sorry U1 जो है मुझे U दे रखा है और U2 मुझे दे रखा है 0 अब आगे क्या दे रखा है if coefficient of restitution is E then what will be the ratio of velocity of two balls after collision तो मान लेते है velocity इसकी after collision V1 होगी और इसकी velocity after collision V2 होगी ratio of velocities मुझे निकालना है यानि कि मुझे V1 by V2 बताना है क्या होगा और मुझे ये दे रखा है कि coefficient of restitution E है coefficient of restitution का मैं एक बार आपको formula revise करा दूँ तो क्या था it is equal to V2 minus V1 upon U1 minus U2 तो इस तरह के questions में हम लोग जनरली दो तरह के relation लगाते हैं एक लगा देते हैं हम coefficient of restitution का formula और दूसरा हम conservation of momentum लगाते हैं ठीक है यहाँ पर देखते हैं क्या लगेगा तो पहला तो अपने पास क्या आ रहा है E का relation है E is equal to V2 minus V1 upon U1 U1 देखो कितना है U के बराबर और U2 कितना है 0 तो मेरे पास आगया relation EU is equal to V2 minus V1 ठीक है अब दूसरी equation मेरी बन जाएगी conservation of momentum से पहली equation है दूसरी बन जाएगी conservation of momentum से initial momentum कितना है system में M into U पहली ball का दूसरी ball तो rest पर है this is equal to M into V1 पहली ball के लिए final momentum उसका और दूसरी ball का momentum कितना है M into V2 यहाँ पर M common लेकर cancel हो जाएगा और मेरे पास आजए का U is equal to V1 plus V2 ठीक है अब हमें निकालना क्या है इन दोनों balls के ratio निकाल लिए तो मैं इसको second equation को first में substitute कर देती हूँ ठीक है U की जगा पे मैं V1 plus V2 लिख देती हूँ तो V1 plus V2 यहाँ पे लिख दिया और this is equal to V2 minus V1 तो इसे ज़रा open कर लेते हैं EV1 plus EV2 equal to V2 minus V1 ठीक है V1 वाली terms को एक तरफ ले आते हैं EV1 plus V1 और V2 वाली terms को एक तरफ ले आते हैं V2 minus EV2 अब left hand side से V1 common आ जाएगा E plus 1 और right hand side से V2 common आ जाएगा 1 minus E दोनों का ratio आ जाएगा V1 by V2 equal to 1 minus E by 1 plus E तो answer क्या आ जाएगा मेरे पास पहला option A ठीक है? I hope आपको clear हुआ होगा आगे बढ़ चलते हैं ठीक है क्या दे रखा है कि एक पार्टिकल है जिसे हमने ह हाइट से रिलीस किया यह हाइट कितनी दे रखी है है? At a certain height, कहीं किसी height पर, मानों यहाँ पर, its kinetic energy is 2 times its potential energy, इसकी जो kinetic energy है, it is 2 times its potential energy, ठीक है, तो height and speed of particle at that instant हमें बतानी है, तो इस height को हम h' माने लेती है, यहाँ पर हमें इसकी height और इसकी velocity बतानी है, क्या होगी, ठीक है, तो हम लोग क्या लगा लेते हैं, हम लोग conservation of energy लगा लेते हैं, kinetic energy equal to 2 times potential energy है यहाँ पर, इस point पर, और initially आप देख सकते हो कि इसके पास kinetic energy नहीं है, सिरफ potential energy है, और यहाँ जो इसकी potential energy है, वो कितनी है, MGH के बराबर, ठीक है, तो according to conservation of energy, initially इसके पास सिरफ potential energy है, जो कि यहाँ जाकर kinetic energy और potential energy में convert हो गई, तो kinetic energy plus potential energy, ठीक है, अब मुझे दे रखा है कि kinetic energy तो potential energy का 2 times है, तो मैं उसको यहाँ लिख लेती हूँ, तो यानिके हम कह सकते हैं, कि MGH is equal to 3 times potential energy, यानिके 3 times MGH' जिस new height पर यह है, तो यहाँ पर हम MGH और MGH को cancel कर देंगे, और मेरे पास H' जो है, वो आजाएगा, H by 3, ठीक है, H by 3 आगया, अब यहाँ पर मुझे उसकी kinetic energy पूची है, क्या होगी, kinetic energy नहीं, sorry, velocity पूची है, पर हम निकालने के कैसे kinetic energy को use करके, तो kinetic energy जो है, वो यहाँ पर होगी, कितनी, 2 times potential energy, ठीक है, तो kinetic energy का formula क्या होगा, half M V square, potential energy कितनी है, यहाँ पर इसकी, M G H', M से M, cancel कर देते हैं, V square by 2, is equal to 2 G, और H' की value कितनी आई है, H by 3, तो V square अपने पास आजाएगा, 4 G H by 3, तो V की value आजाएगी, under root of 4 G H by 3, तो अपना answer आजाएगा, कौन सा option मैच हो रहा है, यहाँ पर, हाँ, इसने से हम 2, यह 4 बाहर निकाल सकते हैं, 4 square 2 का, तो 2 under root of G H by 3, तो अपना आगया option B, यह सही answer है, तेक है, आगे बढ़ चलते हैं, चलो, तो इस question में अपने को क्या दे रखा है, कि particle A makes perfectly elastic collision with another particle B at rest, ठीक है, तो एक particle है A, दूसरा particle है B, A initially move कर रहा है, इसकी speed कुछ U1 मान लेते हैं, फिर B जो है वो rest पर है, यानि कि U2 जो है वो 0 है, फिर क्या दे रखा है, कि collision के बाद they fly apart in opposite directions with equal speed, तो collision के बाद A जो है वो इधर जाएगा speed V से, और B जो है वो इधर जाएगा speed V से, ठीक है, अब यहाँ पर हम conservation of momentum लगा लेते हैं पहले तो, आप साथ साथ equation लिखते रहें अपने copy में, और match करिए मेरे equation से, ma into u1 plus mb into u2 जो की 0 है, this is equal to ma into minus v, ध्यान रहें यहाँ साइन का, अक्सर ऐसे equations में साइन की ही मिफ्टेक होती है, क्योंकि a जो है, वो left side पर जा रहे है, इसलिए मैंने इसकी velocity negative ली है, ठीक है, plus mb into v, तो अपने पास आजएगा, ma u1 equal to minus ma v plus mb into v, इसको हम ऐसा भी खहे सकते है, ma u1 equal to v mb minus ma, ठीक है, यह एक equation आगई, दूसरी equation में रहे पास आएगी, इस जो दे रख करना, अपने को की elastic collision है, तो यहाँ पर हम coefficient of restitution की equation लगाएंगे, elastic collision के लिए e की value 1 होती है, ठीक है, तो this is equal to v2 minus v1 upon u1 minus u2, यहाँ पर v2 कितना है, b के लिए, तो v, और a के लिए v1 कितना है, minus v, u1 कितना है मेरे पास, u1 को u1 रहने देते हैं, और u2 कितना है, 0, तो यह आगए 2v by u1, तो अपने पास यह आगए, कि 2v जो है न, वो u1 के बराबर है, यह आगए equation 2, अब 2 को अगर मैं 1 में पुट कर दूँ, तो क्या आएगा, कि ma, u1 के जगह में 2v लिख लेती हूँ, is equal to mb minus ma into v, ठीक है, v से v cancel हो जाएगा, तो अपने पास आजएगा, 2ma, equal to mb minus ma, ma को left fat पे ले चलते हैं, तो यहाड हो जाएगा, 3ma, equal to mb आजएगा, और ratio जो मेरे पास आएगी, ma upon mb, वो आजएगी 1 by 3, तो answer आगे अपना, कितना 1 by 3, ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले equation पे, अच्छा, अब क्या दे रखा है, an object of mass m, an object of mass m, is allowed to fall from rest, a longer rough inclined plane, speed of object, reaching the bottom of the plane, is proportional to, वैसे तो यह, देखा जाए, थोड़ा direct question ही है, क्योंकि speed as such, जो है, वो mass पर depend नहीं करती, तेखा है, क्योंकि यहाँ पर air friction वगेरा, यहाँ ऐसा भी कुछ नहीं दे रखा, बट तिल, हम इसको एक बार solve करके देख लेते हैं, आपको बता देती हूं, इसका answer जो है, वो d ही आएगा, लेकिन कैसे आएगा, वो बता देती हूं, तो inclined plane का पहले, हम diagram बना लेते हैं, तो inclined plane प्लेन पहले, अगर मैंने कोई object रखा है यहाँ पर, है ना, और उसे हम free fall करने दे रहे हैं, नीचे आने दे रहे हैं, तो इसके उपर कौन कौन सी forces लगती हैं, एक तो इधर mg लग रहे हैं, ठीक है, यह अगर theta है, तो इसका component mg sin theta इधर लगेगा, फिर friction लगेगी, क्योंकि friction दे रखा है, यहाँ पर present है, friction इस तरह से लगेगी, अब friction जो होगी, वो कितनी होती है, mu into normal reaction के बराबर होती है, यहाँ पर normal ऐसे लगेगा, perpendicular to inclined plane, और यहाँ इसके जिफ्ट opposite, mg को दूसरा component आएगा, mg cos theta, तो friction आजाएगी कितनी, mu mg cos theta, ठीक है, अब यह block जो है, यह नीचे आ रहा है, तो इसकी जो acceleration होगी, वो कितनी होगी, net force पहले देख ले थे, कितनी होगी, net force इसकी जो होगी, वो होगी mg sin theta, नीचे की direction में, minus friction, friction कितना है, mu mg cos theta, ठीक है, acceleration निकालने के लिए, हम क्या करेंगे, net force divided by mass, तो आप देखो, mass का तो ना concept, mass का जो basically chapter है, वो यहीं खतम हो रहा है, क्योंकि डिवाइड कर रहे हैं हम इस पूरे को, m से, तो इसको फटाफट लिख लो, cos theta divided by m, तो भई, mass तो यहीं अड़ गया, scene से, mass का कोई roll है यहीं, तो acceleration जो है, वो सिर्फ कितनी आजाएगी, g sin theta, minus mu m, mu g cos theta, यह आगई acceleration, अब speed जो आएगी, वो कितनी आजाएगी मेरे पास, acceleration into time, क्योंकि initial speed तो, जो है, b equal to u plus 80 लगाएं, तो यह तो 0 ही है, left से शुरू किया, तो 80 के बराबर यह आएगी, अब a जो है, वो आप देख सकते हो, कि वो तो depend ही नहीं कर रहा है, mass पे time भी depend नहीं करेगा, mass पे क्यों नहीं depend करेगा भई, time होता है, under root of 2h by g, तो वो तो सिर्फ किस पे depend कर रहा है, height पर कि भई, कितनी height से वो गिरेगा, यह भी mass पे dependence नहीं है, तो इसका answer आजएगा option D, तेक है, आगे भढ़ते हैं, अब अपने को क्या दे रखा है, कि एक gun है, जिसका mass 5 kg है, and एक bullet को इसने fire किया, जिसका mass 10 rt पर minus 2 kg है, and speed है इसकी 5 x 10 rt पर 2 meter per second, kinetic energy पूछी है भई, bullet की कितनी होगी, अब bullet की kinetic energy पूछी है, तो gun की तो कोई जरूरत ही नहीं है यहाँ पर, सीधा हम क्या लगाएंगे, half into mass of bullet into velocity of bullet का square, तो बस कुछ नहीं करना, यहाँ पर तो direct बहुत ही ज्यादा direct, बहुत ही ज्यादा basic question है यह थो, minus 2 into velocity of bullet, 5 into 10 rt पर 2 का square, ठीक है, इसे आगे solve कर लो, half into 10 rt पर minus 2, into 5 का square 25, और यह हो गया 10 rt पर 4, अब यह इससे cancel हो जाएगा, यहाँ पर सरफ 2 बचेगा, तो अपने पास answer आजाएगा कुछ, 25 divided by 2, कितना हो जाएगा 12.5, into 10 rt पर 2, या फिर हम इसे लिख सकते हैं, 1.25, into 10 rt पर 3, जूल्स, ठीक है, इतनी आगे kinetic energy, और अप्शन एक करेक्ट है, इसके लिए, आगे चलते हैं,